झटपट दुकान स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक। बिग ब्लिस बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजारों की चाल में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजारों की चाल में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर हाजिर हूं यहाँ पर कृषि फसल बाजार का अपडेट लेकर। जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार एनसीडीईएक्स कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है, किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी बनती नजर आ रही है और उस पर हमारे एक्सपर्ट्स की क्या राय रहेगी, ये सब जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम यहाँ पे कैस्टर सीड से। तो जैसा कि हम देख रहे हैं कि आज हफ्ते के पहले कारोबारी दिन शाम के कारोबारी सत्र में कैस्टर सीड का वायदा बाजार तेजी की ओर ही है, तेजी के साथ ही ट्रेड करता नजर आ रहा है। कैस्टर सीड का जनवरी वायदा बासठ सौ चालीस पर है और जो फरवरी वायदा है वो बासठ सौ अस्सी पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। बासठ सौ चौरानवे का हाई लगा चुका है। देख रहे हैं कि कैस्टर सीड में लगभग आधे फीसदी की तेजी बनती हुई नजर आ रही है। कैस्टर सीड में सुबह के मुकाबले ठीक ठाक ही तेजी देखने को मिल रही है। आप सुबह के कारोबारी सत्र में भी हमने देखा था कि कैस्टर सीड का वायदा बाजार बासठ सौ के ऊपर ट्रेड करता नजर आया था और शाम में भी देख रहे हैं कि बासठ सौ के ऊपर ही इस वक्त भी ट्रेड करता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि अभी छोटी अवधि की बात करूं अगर, तो छोटी अवधि के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए कैस्टर सीड की में अभी ये जो तेजी बनी है ये जारी रह सकती है। आपको बता दें कि कैस्टर के जो फंडामेंटल्स हैं इस बार मजबूत देखने को मिले हैं। जो प्रोडक्शन है कैस्टर सीड का लगभग तीन साल में सबसे कम रह सकता है और पंद्रह दशमलव नौ आठ लाख टन के आसपास रह सकता है, यानी कि लगभग मान के चलिए सोलह लाख टन अगर मोटा मोटा ऑन एन एवरेज लिया जाए तो। तो कैस्टर सीड का जो उत्पादन है कम रह सकता है, जिसकी वजह से कैस्टर सीड की जो कीमतें हैं उनमें एक तेज़ी देखने को मिली है। हमारे जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा, उनका मानना है कि अगर कैस्टर सीड बासठ सौ के ऊपर बना रहता है तो कैस्टर सीड में छोटी अवधि में पैंसठ सौ तक के भी लेवल्स देखे जा सकते हैं और ये लगभग एक हफ्ते से दस दिन के अंदर अंदर देखने को मिल सकते हैं। और अगर ये सब बात करें अगर थोड़ी ज़्यादा तेज़ी की, तो अगर कैस्टर सीड का वायदा बाजार पैंसठ सौ के ऊपर ट्रेड करने में सस्टेन होता है तो कैस्टर सीड की कीमतों में छियासठ सौ से अड़सठ सौ तक के भी लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। ये वही लेवल्स होंगे जो हमने कैस्टर सीड में साल 2021 में आते हुए देखे थे तेज़ी की ओर। सात हज़ार का तो लेवल तब देखने को नहीं मिला था, लेकिन अड़सठ सौ तक कीमतें ज़रूर ऊपर गई थी और वही वाला लेवल अभी फिर से देखने को मिल सकते हैं। अगर कैस्टर सीड का वायदा बाजार पैंसठ सौ की तेज़ी दिखाने के बाद पैंसठ सौ के ऊपर सस्टेन हो जाता है तो कैस्टर सीड में अच्छी तेज़ी बनती नज़र आ सकती है।
लेकिन रहेगी छोटी अवधि के लिए ही। बात करें यहाँ से अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल का फरवरी वायदा देख रहे हैं तैंतीस सौ पर ही ट्रेड करता नजर आ रहा है, पौने एक फीसदी की करेक्शन है। बिनौला खल में देख रहे हैं कि लगभग पूरे एक कारोबारी सप्ताह से कि एक नरमी के साथ ट्रेड दर्ज किया जा रहा है, एक गिरावट के साथ ट्रेड दर्ज किया जा रहा है। दरअसल कॉटन की जो मांग है वो थोड़ी कम हुई है, क्योंकि जिस हिसाब से कोरोना के जो केसेस निकल के सामने आ रहे हैं उसकी वजह से कॉटन की जो डिमांड है, घरेलू डोमेस्टिक डिमांड, वो थोड़ी कमी हुई है। उसमें जो कताई मिले हैं, जो स्पिनिंग मिले हैं, वो सिर्फ उतना ही माल उठा रही है जितने की आवश्यकता है, उससे एक्स्ट्रा खरीदी नहीं हो रही है। मंडियों में भी कॉटन की खरीदी में थोड़ी कमी देखने को मिली है। हालांकि जो लेवल्स हैं वो ठीक ठाक हैं, उनमें तेज़ी है, लेकिन खरीदी में थोड़ी कमी आई है, जिसकी वजह से कॉटन में हल्की नरमी का रुझान हाल फिलहाल में बनता नजर आया है और इसी का ही सेंटीमेंट बिनौला खल के ऊपर भी पड़ता नजर आ रहा है। अदरवाइज बिनौला खल के भी जो फंडामेंटल्स हैं मजबूत ही हैं। बिनौला खल में का उत्पादन इस बार थोड़ा कम देखने को मिला है, पहले के मुकाबले लगभग 10 से 15 फीसदी की कमी है। इंडस्ट्रियल डिमांड आगे जाके उठ सकती है अगर दूध की अगर दूध का उत्पादन कम रहता है, ज़्यादा ही कम देखने को मिलता है, तो बिनौला खल का जो बिनौला खल की जो डिमांड है डेयरी और पोल्ट्री सेक्टर से फिर से उठती नज़र आ सकती है और कीमतों में तेज़ी देखने को मिल सकती है। अभी हाल फिलहाल में बिनौला खल में मुनाफा वसूली थोड़ी हावी होती नज़र आ सकती है। बात करें यहाँ से अगर मसालों की, तो मसालों में सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे धनिए की। धनिए का जनवरी वायदा देख रहे हैं 9710 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, ढाई फीसदी की तेजी है। और अप्रैल का वायदा, धनिया अप्रैल वायदा दस हज़ार दो सौ छियासी पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, डेढ़ फीसदी की तेजी के साथ। देख रहे हैं कि धनिया की कीमतों में यहाँ से तेजी बनती नजर आ रही है। आपको बता दें कि धनिया की पाइपलाइन खाली है, बुआई इस बार कम देखने को मिली है, कैरी फॉरवर्ड स्टॉक भी कम है और आने वाले समय में हो सकता है कि थोड़ी एक्सपोर्ट डिमांड भी देखने को मिल जाए। और अब शादी ब्याह का सीज़न भी है चल रहा है भारत में, जिसकी वजह से मसालों की जो डिमांड है वो भी बढ़ जाएगी, जिसमें हम देखेंगे धनिया की खपत भी अच्छी होती नज़र आएगी। अगर कोरोना की चलते जो शा-, शादी समारोह में शामिल होने वाले लोग हैं उनमें एक लिमिट नहीं रहती है, पाबंदी नहीं रहती है, तो अच्छी डिमांड रहेगी मसालों की। हाल फिलहाल में अभी धनिया की जो कीमतें हैं उनमें वैसे तो तेज़ी का ही रुझान है, लेकिन हो सकता है कि यहाँ से एक प्रॉफिट बुकिंग भी बन जाए। इसी के साथ साथ बात करें अगर जीरे की, तो जीरे का जनवरी वायदा देख रहे हैं सत्रह हज़ार चार सौ नब्बे पर ट्रेड करता नजर आ रहा है और मार्च वायदा अट्ठारह हज़ार एक सौ अस्सी पर। देख रहे हैं कि जीरे का मार्च वायदा अट्ठारह हज़ार के ऊपर निकला है। आपको बता दें कि जीरे में अट्ठारह हज़ार का लेवल तो देखने को मिल चुका है, अभी भी नीचे जो जीरा है नीचे में सत्रह हज़ार आठ सौ, सत्रह हज़ार नौ सौ तक जा सकता है और लेकिन अट्ठारह हज़ार के ऊपर सस्टेन रहता है तो अट्ठारह हज़ार से ऊपर के भी लेवल्स जीरे में देखने को मिल सकते हैं। हमारे जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा, उनके अनुसार जीरे में उन्नीस हज़ार तक के भी लेवल्स आने वाले दिनों में देखने को मिल सकते हैं। जीरे में खरीदारी में रहा जा सकता है।
बात करें यहाँ से अगर हल्दी की, तो हल्दी में भी अमित सजाई के मुताबिक आगे तेजी बनती नज़र आ सकती है। हल्दी का अप्रैल वादा हम देख रहे हैं दस हज़ार सात सौ के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। आज पाँच फीसदी की तेजी है और मई वादा देख रहे हैं दस हज़ार आठ सौ के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है साढ़े पाँच फीसदी की तेजी के साथ। देख रहे हैं कि धनी धनिया और जीरे के साथ साथ हल्दी की कीमतों में भी आज काफ़ी शानदार बढ़त देखने को मिल रही है, काफ़ी ज़्यादा शानदार तेज़ी बनती नज़र आई है हल्दी के अंदर। तो हल्दी में भी पॉजिटिव ही रुझान है, अभी आगे जाके हो सकता है अभी जो कीमतें हैं वो थोड़ी और तेज़ होती नज़र आ जाएँ। तो ओवरऑल मसालों का जो रुझान है साल 2022 में काफ़ी अच्छा रहने वाला है। मसाला कारोबारियों के लिए काफ़ी अच्छा रह सकता है साल 2022। साल 2022 में मसाला कारोबारियों को, निवेशकों को काफ़ी अच्छा रिटर्न देते हुए नज़र आ सकते हैं। बात करें यहाँ से अगर अब ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो देख रहे हैं कि ग्वार गम का जनवरी वादा ग्यारह हज़ार छः सौ के ऊपर है और फरवरी वादा देख रहे हैं ग्यारह हज़ार नौ सौ अड़तालीस पर है, ग्यारह हज़ार नौ सौ अस्सी का ही लगा चुका है, ढाई फीसदी की तेजी है। ग्वार सीड का फरवरी वादा चौंसठ सौ तीस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, एक फीसदी की तेजी के साथ। हमारा एक जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सरेजा, उनके मुताबिक ग्वार गम का जनवरी ग्वार गम का वायदा बाजार जब तक ग्यारह हज़ार एक सौ के ऊपर है तब तक बारह हज़ार के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। वहीं ग्वार सीड जब तक बासठ सौ के ऊपर सस्टेन होकर ट्रेड कर रहा है तब तक ग्वार सीड में पैंसठ सौ तक के लक्ष्य हासिल किए जा सकते हैं। तो अमित सरेजा के मुताबिक ग्वार गम और ग्वार सीड में इन लेवल्स के ऊपर अगर ट्रेडिंग देखने को मिलती है, सस्टेनेबिलिटी रहती है, तो ग्वार गम और ग्वार सीड में आगे तेज़ी देखने को मिल सकती है, जो कि काफ़ी अच्छी लेवल्स पर जाते हुए नज़र आ सकते हैं। वही तेज़ी हम आज भी देख रहे हैं कि ग्वार गम और ग्वार सीड में आज भी वायदा बाजार में बनती नज़र आ रही है। ग्वार के फंडामेंटल्स पर नज़र डालें तो प्रोडक्शन पहले के मुकाबले आधे से भी कम बताया जा रहा है। साल 2022 में एक्सपर्ट्स ने आ, गम के एक्सपोर्ट डिमांड बढ़ने की बात कही है कि गम का एक्सपोर्ट डिमांड बढ़ सकता है। आ, होटल इंडस्ट्रीज से, फूड इंडस्ट्रीज से, फार्मा से, पेपर इंडस्ट्री से ग्वार का जो ग्वार का जो डिमांड है वो बढ़ती नज़र आ सकती है। दूसरा, crude की कीमतों में भी हमने तेज़ी आती हुई देखी है, जिसका असर हमने ग्वार गम ग्वार सीड की कीमतों पर आता हुआ ज़रूर देखा है। crude oil देख रहे हैं कि हम लगातार चौरासी डॉलर के ऊपर बने हुए हैं, चाहे डब्ल्यू टी I हो, ब्रेंट crude oil हो, दोनों में ही अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है, जिसका असर हम ग्वार के वायदा बाजार पर पड़ता हुआ देख रहे हैं। तो ओवरऑल रुझान ग्वार में भी अभी हाल फिलहाल में तेज़ी का ही रहने वाला है। बात करें यहाँ से अगर अब soyabean की, तो soyabean का फरवरी वादा देख रहे हैं तिरसठ सौ के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। वहीं से बात करें जनवरी वायदा की, तो जनवरी वायदा चार फीसदी के ऊपरी सर्किट के साथ बासठ सौ सैंतालीस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। देख रहे हैं कि जो soyabean वायदा बाजार में बीते कारोबारी सप्ताह छः हज़ार तक के लोज दिखा चुकी थी, चौंसठ सौ का स्तर तोड़ने के बाद अब वही soyabean एक बार फिर से उठती हुई नजर आई है, तिरसठ सौ पर ट्रेड करती नजर आ रही है। हाल फिलहाल में अभी soyabean में निचले स्तर देखने को मिल सकते हैं। हो सकता है कि वायदा बाजार soyabean का 6000 से भी नीचे चला जाए।
आपको बता दें कि विदेशों में अभी हमने देखा था कि ब्राज़ील और अर्जेंटीना में सूखे के हालात थे, जिसकी वजह से सोयाबीन की कीमतों में तेज़ी देखने को मिल रही थी। लेकिन अब वहाँ पे बरसात भी देखने को मिली है थोड़ी बहुत, जिसकी वजह से जो सेंटिमेंट्स हैं वो थोड़े पॉजिटिव बने हैं सोयाबीन को लेकर कि जो पहले उत्पादन के अनुमान में कमी की गई थी उसमें कुछ सुधार भी हो सकता है, लेकिन उत्पादन इतना नहीं होगा कि जो बीते साल हुआ था उन दोनों देशों में उसको पार कर जाए या उतना भी हो जाए। उत्पादन अनुमान में जो कटौती की गई थी उसमें थोड़ी बहुत बढ़त देखने को मिल सकती है, लेकिन उत्पादन अभी भी कम ही रहने वाला है, जिसकी वजह से अभी हाल फिलहाल में वायदा बाजार में आगे जाके तेजी भी ज़रूर बनती नजर आएगी। लेकिन छोटी अवधि के लिए सोयाबीन में अभी गिरावट देखने को मिल सकती है और उसी का ही असर है कि हम सोयाबीन में अभी हाल फिलहाल में नरमी आते हुए देख रहे हैं, लेकिन वैश्विक उत्पादन में गिरावट भी ज़रूर देखने को मिल सकती है। दरअसल वहीं से बात करें चाइना की, तो चाइना में भी सोयाबीन का जो आयात है उसमें गिरावट देखने को मिली है। दरअसल चाइना में पशुओं को वहाँ के जो लाइव स्टॉक सेक्टर है, जो पशुधन क्षेत्र है, वहाँ पर सोयाबीन, वहाँ उस सेक्टर से चाइना में डिमांड सोयाबीन की कम देखने को मिली है। वीट फीडिंग ज़्यादा देखने को मिली, यानी कि पशुओं को इस बार वहाँ पर चाइना में गेहूँ ज़्यादा खिलाया गया है सोयाबीन के मुकाबले, जिसकी वजह से वहाँ पर सोयाबीन के आयात में गिरावट देखने को मिली है। और चाइना 2025 तक सोयाबीन का उत्पादन अपने यहाँ बढ़ाने की सोच भी रहा है। इसी के चलते हम देख रहे हैं कि सोयाबीन का वायदा बाजार थोड़ा लुढ़कता हुआ नजर आया है, लेकिन वैश्विक सोयाबीन उत्पादन में कमी ही रहने वाली है, अभी भी कुछ एक्सपर्ट्स का ऐसा मानना है। वही हमारे जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा, उनके मुताबिक सोयाबीन का वायदा बाजार जब तक सत्तावन सौ से अट्ठावन सौ के ऊपर सस्टेन होकर ट्रेड कर रहा है एनसीडीएक्स पर वायदा बाजार में, तब तक सोयाबीन में फिर से निचले स्तर से बाइंग निकल सकती है, बाइंग इनिशिएट हो सकती है, निचले स्तर से खरीदारी देखने को मिलती रहेगी, जो कि सोयाबीन की कीमतों को आने वाले समय में सात हज़ार के आसपास के लक्ष्य तक लेके ज़रूर जा सकती है। आपको बता दें कि अमित सजेजा के मुताबिक सोयाबीन टूटती हुई भी नज़र आ सकती है। ऐसा नहीं है कि सोयाबीन में लगातार तेज़ी ही बनेगी, सोयाबीन में गिरावट भी रहेगी, 6000 के नीचे के लेवल्स भी रहेंगे, हो सकता है कि सत्तावन सौ के नीचे भी चले जाएं। लेकिन अमित सजेजा के मुताबिक सोयाबीन का वायदा बाजार 2022 में काफ़ी ठीक-ठाक भी देखने को मिल सकता है, सोयाबीन में काफ़ी अच्छी भी तेज़ी भी बनती नज़र आ सकती है। शुरू के छः महीनों में सोयाबीन 8000, तो वहीं साल 2022 में पूरे एक साल में अमित सजेजा के मुताबिक सोयाबीन 10,000 तक के भी स्तर दिखा सकती है। तो सोयाबीन में उठापटक वाला माहौल भी ज़रूर रहेगा, लेकिन ऐसा नहीं कि तेज़ी नहीं बनेगी। वायदा बाज़ारों में, वायदा बाज़ार में भी तेज़ी ज़रूर बनेगी और अगर वायदा बाज़ार में तेज़ी रहेगी तो हाजिर में भी जो तेज़ी है वो भी ज़रूर बनती नज़र आएगी। हाल फिलहाल में तो हमने वायदा में इसलिए तेज़ी बनती हुई देखी थी क्योंकि soyabean की जो आवकें हैं भारतीय मंडियों के अंदर वो थोड़ी कम देखने को मिली थी पहले के मुकाबले। किसानों ने अच्छी कीमतों की उम्मीद के चलते सोयाबीन को रोक कर रखा था, उसकी बिकवाली नहीं की थी, जिसकी वजह से प्लांटों को ऊंचे भाव पर सोयाबीन की खरीदारी करनी पड़ रही थी। इसी की वजह से सोयाबीन का जो कीमतें थी मंडियों के अंदर प्लांटों में सड़सठ सौ अड़सठ सौ तक जाती हुई नजर आई थी। तो अभी ओवरऑल रुझान सोयाबीन में अभी हाल फिलहाल में थोड़ा छोटी अवधि के लिए नरमी वाला रह सकता है, लेकिन आगे तेजी भी ज़रूर बनती नजर आएगी। इसे बात करेंगे सरसों की, तो सरसों में देख रहे हैं कि ठीक ठाक ही रुझान है। ज़्यादा MSP से तो लगभग दोगुनी रेट पर हम पहले से ही देख रहे हैं, लेकिन किसानों को अभी भी उसी लेवल की, उन्हीं स्तरों की उम्मीद है जो उनको पहले गर्मियों के समय साल 2021 में मिलती नज़र आई थी सोयाबीन की, आ, सरसों की। सरसों की किसानों को इस बार ग्यारह ग्यारह हज़ार, बारह बारह हज़ार, लगभग तीन से चार गुना तक MSP से तीन से चार गुना तक किसानों को इस बार सरसों की कीमतें मिलती नज़र आई थी, जिसकी वजह से किसान काफ़ी खुश भी हैं और उन्होंने इसी के मद्देनज़र इस बार सरसों का जो बुआई का रकबा है वो भी बढ़ा दिया था। आपको बता दें कि इस बार साल 2021 में मार्च में सरसों की नई आवकों का आगमन हो जाएगा, तो जब आवकें होंगी तो वो भी भरपूर बम्पर रहने वाली हैं, क्योंकि उस बार इस बार उत्पादन भी ज़्यादा बताया जा रहा है, क्योंकि बुआई का रकबा पहले के साल के मुकाबले बड़ा है तो उत्पादन भी बढ़ेगा, क्योंकि इस बार अभी तक ऐसी कोई खबरें नहीं आई है कि सरसों की जो फसलें हैं वो बहुत बड़े पैमाने पर ख़राब हुई हो। हालांकि अभी बीच में बारिश भी ज़रूर हुई थी जिसकी वजह से सरसों की फसलें कुछ ख़राब हुई थी, लेकिन जो उत्पादन रह सकता है अभी ऐसा अनुमान है कि ठीक-ठाक रह सकता है। और भारत की जो डिमांड है, भारत का जो उत्पादन पहले पिछले साल हुआ था उससे ज़्यादा ही तब भी, भी रहेगा। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या इस समय जिन किसानों के पास सरसों है, पुरानी सरसों है, क्या उनको अच्छे भाव मिलेंगे? तो जवाब है कि हाँ, उनको अभी ऐसे एक्सपर्ट्स का मानना है जिनसे हमारी बातचीत होती रहती है, उनका बाज़ार के सूत्रों का यही मानना है कि पुरानी सरसों के भाव तब भी अच्छे मिलते नज़र आते हैं, आ सकते हैं, क्योंकि नई सरसों की फसल में नमी ज़्यादा रहती है, जिसकी आ, उसको पूरा करने के लिए पुरानी सरसों की जो डिमांड है वो ज़्यादा रहती है, जिसकी वजह से पुरानी सरसों की जो कीमतें रह सकती हैं उस समय हो सकता है कि कुछ तेज़ी पुरानी सरसों में बन जाए। ऐसा नहीं होगा कि सरसों पुरानी सरसों की जो कीमतें एकदम धड़ाम हो जाएंगी, तेज़ी ज़रूर बनेगी, ऐसा अभी बाज़ार के सूत्रों का मानना है। कपास में भी देख रहे हैं कि कपास की कीमतों में भी लगातार तेज़ी बनती नज़र आ रही है। कपास की भी जो कीमतें हैं लगातार ठीक-ठाक ही देखने को मिल रही हैं। दालों का बाज़ार देख रहे हैं, दालों का बाज़ार कुछ मंदा है,
Discover the trendiest collections of kurtas.
दालों का बाज़ार कुछ मंदा देखने को मिल रहा है, ज़्यादा कुछ खास तेज़ी मंदी दालों में बनती नज़र नहीं आ रही है।
तो ये था एक छोटा सा कृषि फसल बाजार का अपडेट कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार एनसीडीएक्स कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है, किस कृषि फसल के अंदर आगे जाके क्या लेवल्स रह स-, रह सकते हैं, कितनी मंदी तेजी देखने को मिल सकती है और एक्सपर्ट्स का क्या कहना था कृषि फसलों के ऊपर। नहीं, लेकिन अब कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार ही बना रहेगा Market Times TV पर।
आपके प्रोडक्ट बेचने से आपकी सेल बढ़ाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।